हेलो दोस्तों, और बढ़िया सब स्वागत है आप सबका हमारे और आपके प्यारे से चैनल Cooking Mukhiya पर। कम सामान और कम समय में बनाए मुंह में घुल जाने वाली मिठाई, ना चाशनी का झंझट ना घंटों पकाना। तो अब बाहर से मिठाई क्यों लाना, तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हमने एक कढ़ाई ली है, उसमें आधा लीटर हमने ये गर्म दूध डाला है, ये फुल क्रीम दूध है। तो इसे अच्छे से पहले हम खौला लेंगे और इसे हमें गाढ़ा करना है। तो पाँच से दस मिनट लगेंगे, बीच बीच में इसे चलाते रहेंगे। दस मिनट से ज़्यादा हो गया है और ये गाढ़ा हो गया है दूध। देखिए इसी तरह से हमें करना है। यहाँ पे हमने ढाई सौ ग्राम पनीर लिया है, इसे ग्रेट कर लेंगे। ये मिठाई इतने कम समय में और इतने कम सामान में बन जाती है, ये स्वादिष्ट भी बहुत होती है। तो इस पनीर को हम ग्रेट कर लेंगे। आप चाहे तो घर का पनीर भी ले सकते हो। तो यहाँ पे हमने ढाई सौ ग्राम पनीर को ग्रेट कर लिया है और यहाँ पे ये दूध थोड़ा सा और गाढ़ा हो गया है। अब इसमें हम पनीर डाल देंगे और यहाँ पे हमने गैस की फ्लेम बंद कर दी है। इसे हम पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको हमारी रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे हमारे आने वाले वीडियो का लिंक आप तक पहुंच सके। तो इसे हम पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे, उसके बाद हम गैस को ऑन कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने गैस को ऑन कर लिया है और गैस की फ्लेम हमने अभी लो टू मीडियम रखी है। पहले इसे अच्छे से मिक्स कर लें। अब इसमें हम स्वाद के अनुसार चीनी डाल देंगे। तो यहाँ पे हमने आधा कप चीनी ली है और इसे भी मिक्स कर देंगे। चीनी डालने के बाद ये पानी छोड़ेगा। तो यहाँ पे हम गैस की फ्लेम हाई कर लेंगे और इसे कंटिन्यू चलाते रहेंगे जिससे ये तले में जले ना। अब यहाँ पे हम इलायची डाल देंगे, इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसे कंटिन्यू चलाते रहें, छोड़े नहीं। अगर आपके ये हाथों पे जल रहा है तो इस तरह से आप प्लेट रख सकते हैं, इसमें बबल्स ज़्यादा आते हैं। तो देखिए ये इतना गाढ़ा हो गया है। ये मिठाई बनाना बहुत ही आसान है, ये कम समय में बन के तैयार हो जाती है। तो देखिए यहाँ पे हमने एक ट्रे ली है, इसमें ऑयल लगा लिया है। आप इस तरह से प्लेट भी ले सकते हो। तो यहाँ पे देखिए ये गाढ़ा हो गया है। देखिए कढ़ाई छोड़ने लगा है। बस इतना ही गाढ़ा रखना है, ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है। तो इसे हम ट्रे में निकाल देंगे। तो देखिए इस तरह से हमने फैला दिया है। और इसी सरफेस पे हम आधा घंटे के लिए छोड़ देंगे। अच्छे से इसे सेट कर देंगे इस तरह से। ये कम सामान में और कम समय में बन जाने वाली मिठाई है। तो आधा घंटा हो गया है। तो देखिए मिठाई अच्छे से सेट हो गई है। अब इसे हम काट लेंगे। तो आपको काटने से ही लग रहा होगा कितनी सॉफ्ट बनी है।
एक पीस हम आपको निकाल के भी दिखा रहे हैं। जब इतने कम समय में वो इतनी आसानी से मिठाई बन जाती है तो बाहर से क्यों लाना। Thanks for watching, take care, bye.